नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo education services private limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ सोफ्तामो की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। हर बार की तरह इस बार भी कुछ अलग विषय अलग टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होने जा रहे हैं। आज का यहाँ पे हमारा जो विषय है वो है advantages of study in Philippines के बारे में। लेकिन ये एडवांटेजेस जानने से पहले मेरा आप सबसे निवेदन है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब जरूर से कर ले, ताकि आने वाले दूसरे वीडियो के भी आपको बेनिफिट मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, बात शुरू करते हैं Advantages of Philippines के बारे में। सबसे पहले तो अगर हम लोग फिलीपींस की लोकेशन की बात करेंगे, एक ऐसा कंट्री है जो कंप्लीटली दरिया से घिरा हुआ है, कहीं पे भी जमीनी Connectivity नहीं है दूसरी कोई कंट्री के साथ। अगर फिलीपींस की बात की जाए तो वेस्ट साइड पे अगर बात करेंगे तो साउथ चाइना सी से घिरा हुआ है, साउथ के अंदर सेलेबस सी से घिरा हुआ है। नॉर्थ साइड पे बात करेंगे तो ताइवान आपको दिखेगा वहां पे, एंड पलाऊ जो है, पलाऊ आपको दिखेगा वो ईस्ट साइड पे, आइलैंड की साइड पे दिखेगा। करीबन seven thousand six hundred forty island से बना हुआ कंट्री है ये। अगर टोटल एरिया की बात करेंगे तो करीबन one lakh twenty thousand square metre के आसपास का उसका टोटल एरिया है। अगर पॉपुलेशन की बात की जाए तो पॉपुलेशन देखा जाए तो करीबन दस करोड़ के ऊपर की पॉपुलेशन है। यहाँ पे दूसरी बात आती है, सबसे बड़ा जो एडवांटेज हो जाता है फिलीपींस का वो है Language of communication. Philippines के अंदर Language of communication है, जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो फिलिपिनो एंड English है। वहाँ पे लोकल कम्युनिकेशन में आपको कोई भी दिक्कत आने के चांसेस नहीं रहते हैं यहाँ पे। दूसरी बात करेंगे यहाँ पे डिस्टेंस फ्रॉम the India. अगर दिल्ली से मनीला जो कि कैपिटल है फिलीपींस का, वहाँ का जो डिस्टेंस है वो करीबन चार हज़ार छह सौ चौंसठ किलोमीटर है। कनेक्टेड जो एयरलाइंस है उसकी बात करेंगे कि कौन कौन सी एयरलाइंस अवेलेबल है वहाँ पे जाने के लिए, तो वहाँ पे मलेशियन एयरलाइंस है, थाई एयरलाइंस है, कैथे पैसिफिक एयरलाइंस है, कतार एयरवेज है, एयर इंडिया है, इतिहाद है, अमीरात है, फ्लाई दुबई है, और भी काफ़ी सारी अलग अलग कंपनी की एयरलाइंस की फैसिलिटी अवेलेबल है जिसके थ्रू आप ट्रैवल कर सकते हो फिलीपींस के लिए इंडिया से। तो ये कुछ बेसिक पैरामीटर थे जब स्टडी की बात आती है कोई भी कंट्री की तो जानना आवश्यक है। तो सबसे पहला अगर हम लोग एडवांटेजेस की बात करेंगे, सबसे बड़ा एडवांटेज इसको बोल सकते हो आप कि फिलीपींस के अंदर जो भी एजुकेशन अवेलेबल है वहाँ पे वो कंप्लीटली English मीडियम है। फर्स्ट ईयर से लेके सिक्स ईयर तक का कंप्लीट स्टडी आपको English में पढ़ाया जाता है। दूसरा एक चीज हम लोग जानते हैं कि यू एस गवर्नमेंट ने रूल किया था फिलीपींस के ऊपर, तो इसकी वजह से एक सबसे बड़ा एडवांटेज इसको भी आप बोल सकते हो कि वहाँ पे जो पढ़ाई की सिस्टम है वो यू एस करिकुलम फॉलो किया जाता है। यानी कि अगर आप इन फ्यूचर पी जी के बारे में यू एस के लिए सोच रहे हो तो सबसे बढ़िया एक ऑप्शन आप गिन सकते हो फिलीपींस को। दूसरी बात, इसके बाद अगर हम लोग क्लाइमेट की बात करेंगे तो करीबन करीबन इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड से लेके बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में टेम्परेचर रहता है। यानी कि ऑलमोस्ट इंडिया की सिमिलर, जैसे कोस्टल अपनी जो सिटीज है, जैसे गोवा देख लीजिए, मुंबई देख लीजिए, उसके जैसी सिटीज़ के जैसा टेम्परेचर आपको वहाँ पे फील होगा। सिमिलर एटमॉस्फेयर होने की वजह से वहाँ पे जो डिजीज़ है, जो डिजीज़ पैटर्न है, बीमारी की जो पैटर्न आपको देखने को मिलेगी वो almost similar to the India है। और उसी वजह से जब इन फ्यूचर इंडिया आप आते हो तो एफ एम जी या नेक्स्ट की जो भी एग्जाम है वो क्रैक करना आपके लिए आसान हो जाता है। दूसरा, यहाँ पे हम लोग बजट की बात करेंगे तो मेजोरिटी यूनिवर्सिटीज़ का जो ट्यूशन फीस है वो ट्यूशन फीस इंडियन पेरेंट्स के लिए और स्टूडेंट्स के लिए अफोर्डेबल है compare to the Indian private medical university. तो यहाँ पे अगर फीस की बात करेंगे तो पर एनम थ्री थाउजेंड से लेके सेवन थाउजेंड डॉलर के बीच में यहाँ पे डिपेंड ऑन यूनिवर्सिटी फीस आपको देखने को मिलेगी। उसके अलावा अगर लिविंग एक्सपेंस की बात करेंगे तो मेजर यूनिवर्सिटीज़ और मेजर सिटीज़ के अंदर लिविंग एक्सपेंस है वो भी अफोर्डेबल है इंडियन स्टूडेंट के लिए, जो कि वहाँ पे वन फिफ्टी डॉलर से लेके टू हंड्रेड डॉलर के बीच में रहेगा, जिसके अंदर आपका रहना, खाना और बाकी के जो भी एक्सपेंस है वो कवर हो जाते हैं। उसके अलावा अगर हम लोग बात करेंगे तो फिलीपींस की मेजर यूनिवर्सिटीज़ के बाद हर एक टाइप का एक्रेडिटेशन अवेलेबल है। अगर एक्रेडिटेशन के बारे में बात करेंगे तो एम सी आई एक्रेडिटेशन या तो एन एम सी एक्रेडिटेशन जो इंडिया के लिए अवेलेबल होना चाहिए वो अवेलेबल है उनके पास। उसके अलावा यू एस के लिए ई सी एफ एम जी की रिक्वायरमेंट रहती है वो ऑलमोस्ट हर एक यूनिवर्सिटी के पास अवेलेबल है। उसके अलावा जी एम सी रजिस्ट्रेशन के लिए यू के के अंदर वहां पे भी जी एम सी के अंदर आप रजिस्टर करवा सकते हो अगर फिलीपींस से आपने पढ़ाई की हुई है तो। उसके अलावा अगर ए एम सी एक्रेडिटेशन की बात करेंगे वो भी उसके पास अवेलेबल है हर एक यूनिवर्सिटी में। उसके अलावा एम सी एन जेड की बात करेंगे जो कि न्यूजीलैंड के लिए रिक्वायर्ड एक्रेडिटेशन वो भी अवेलेबल है वहां पे उनके पास। दूसरा एक सबसे बड़ा यहाँ पे एडवांटेज हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि फिलीपींस की ऑलमोस्ट हर एक मेडिकल यूनिवर्सिटी इंटरलिंक होती है with regular conferences, exchange program, project works and field work. ये सब चीजों की एक्टिविटी की वजह से स्टूडेंट को वहाँ पे जो फर्स्ट हैंड प्रैक्टिस चाहिए वो इजीली अवेलेबल हो जाती है। और उसकी वजह से इन फ्यूचर स्टूडेंट अगर इंडिया आता है, एन एम सी के एग्जाम देगा तो उस टाइम पे जो प्रैक्टिकल मॉड्यूल उसको क्लियर करना है वो क्लियर करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी उसके लिए। और सबसे बड़ा एडवांटेज यहाँ पे हो जाता है जो भी टीचिंग फैकल्टीज है वो हर एक फैकल्टीज English अच्छी तरह बोल लेती है वहाँ पे, यानी कि आपको जो लेक्चर डिलीवर करना चाहिए वो डिलीवरी इजीली मिल रही है, आपका अंडरस्टैंडिंग इजी हो रहा है, आपका कम्युनिकेशन टीचर के साथ इजी हो रहा है, तो पढ़ाई में बहुत ही आसानी हो जाती है आपके लिए। दूसरा, जैसे कि हमने बताया कि करीबन दस करोड़ के आसपास की आबादी है वहाँ पे, तो पेशेंट का फ्लो भी आपको काफ़ी अच्छा वहाँ पे मिल रहा है, तो प्रैक्टिकल एक्सपोजर भी आपको काफ़ी बेटर मिल रहा है वहाँ पे, जो कि आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लेने में काफ़ी यूजफुल रहता है। और डॉक्टरी की पढ़ाई में अगर हम लोग बात करेंगे, थियरिकल एजुकेशन जितना रिक्वायर्ड है उतना प्रैक्टिकल रिक्वायर्ड होना जरूरी है। यहाँ पे हम लोग कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी है या क्या है उसके बारे में अगर थोड़ी बहुत बात करेंगे तो according to the Softamo research, some universities like Lyceum North Western University, U A Glass College of Medicine, ये यूनिवर्सिटीज इकोनॉमिकली आपके बजट में सेट हो सके वैसी यूनिवर्सिटी है, प्लस डिसिप्लिन्ड यूनिवर्सिटीज है। उसके अलावा अगर आपको प्रीमियम ऑप्शन की अगर रिक्वायरमेंट रहती है तो our lady of Fatima है, वो एक बिगेस्ट ब्रांड बोल सकते हो आप कि ये फिलीपींस की नंबर वन यूनिवर्सिटी मानी जाती है, लेकिन एक्सपेंसिव भी आपको उस, इसको बोल सकते हो। उसके अलावा Emilio Aguinaldo College of Medicine and Angeles University of Foundation जो है वो स्ट्रिक्ट इंस्टीट्यूट मानी जाती है in the terms of education. उसके अलावा अगर इंडिया के अंदर पॉपुलर यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो Davao Medical School of Foundation जो है वो एक पॉपुलर ब्रांड है इंडिया के अंदर। और उसके अलावा दूसरी बात करेंगे अमा की या यू पी एच की, अमा स्कूल ऑफ मेडिसिन या यूनिवर्सिटी ऑफ परपेचुअल हेल्प, ये यूनिवर्सिटीज अच्छे फैकल्टीज के लिए जानी जाती है। ऑलमोस्ट हर एक यूनिवर्सिटीज है उसका कुछ ना कुछ एक प्लस पॉइंट रहता है, अच्छा पहलू रहता है। यहाँ पे यूनिवर्सिटी के बारे में डिटेल वीडियो हम लोग पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के बारे में आगे बनाते रहेंगे और आपको देखते रहेंगे। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हर एक यूनिवर्सिटीज है जो भी वो एक्सट्रीमली स्ट्रिक्ट है वहाँ पे in the terms of academic and professional decorum के बारे में। दूसरी सबसे बड़ी बात आएगी यहाँ पे सेफ्टी के बारे में, स्पेशली गर्ल्स के बारे में पेरेंट्स कई बार सोचते हैं कि गर्ल्स के लिए सेफ्टी होनी रिक्वायर्ड है। तो सेफ्टी के बारे में फिलीपींस के अंदर कोई भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेते हो कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। दूसरा, जो लिविंग जो थिंग्स होती है, फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट सर्वाइव कर रहा है वहाँ पे, तो चीजें इजीली अवेलेबल होगी कि नहीं होगी ये भी टेंशन रहता है। तो वहाँ पे हर एक चीजें इजीली अवेलेबल है, तो उसके बारे में भी पेरेंट्स को टेंशन लेने का आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे हमने आज जो डिस्कस किया ऑलमोस्ट जो जो एडवांटेजेस है फिलीपींस की यूनिवर्सिटी के बारे में उसके बारे में डिस्कस किया हुआ है। मे बी नेक्स्ट वीडियो हमारा जो रहेगा वो डिसएडवांटेजेस ऑफ फिलीपींस के बारे में रहेगा। I think आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। और फिर से मेरा निवेदन है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब जरूर से कर ले। और इसके बारे में कोई भी डाउट्स है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप दिए गए नंबर के ऊपर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, एज वेल एज आप दिए गए मेल आईडी के ऊपर आप मेल भी कर सकते हैं। और हमारा चैट सेक्शन अवेलेबल है जहाँ पे जाके आप हमारे एग्जीक्यूटिव के साथ चैट भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, टेक केयर।